mist fan cooling system क्या होता है mist fan cooling system simply बताया जाए यह एक ring system है और इसके साथ यह pipe रहता है जो कि jet stream के थुरू पानी बहुत तेजी से इसमें से जाता है और यह पूरी तरह से पानी इसमें से रोटेट होता है और यहाँ पे जो nozzle लगे हुए है यह आप देख सकते हैं जो nozzle है nozzle से fine mist particles निकलत तकरा के तुरन के तुरन heat जो है absorb करके vapor हो जाती है इस वज़े से जो आपका farm cool हो जाता है तो आप इस ring को easily normal जो भी आपके पास fan होगा इसको इसमें लगा सकते हैं या ceiling fan भी लगा सकते हैं या फिर wall fan लगा सकते हैं और बिना fan के भी काम करता है अगर आप इसको high power motor के साथ पास करें तो mist fan cooler आप लगाने से दो चीज़े हो जाएगी एक तो आपका temperature तुरन्त अराम से 10-15 degree तक इसको में drop होगा प्लस आपका humidity जो कि आपको mushroom farm में चाहिए वो भी बढ़ जाएगा sprinkling on the roof यह जो technology है normally green house जो होते है high tech उन में इस्तमाल होता है यह भी बहुत अच्छा तक्नीक आप mushroom farm में यूज कर सकते हैं इसका orientation configuration काफी सारे हैं जो हम further detail में discuss करेंगे पर study से यह पाया गया है कि जो sprinkler water होता है जो roof में हम इस्तमाल करते हैं यह भी same process है आपका वैपोर कर देगा जो भी आपका पानी है और उसमें temperature एब्सॉर्ब करके जो green house होता उसको ठंडा कर देता है इसमें क्या रहता है कि इस तरह के high pressure fogging device लगे रहते हैं उनका भी price बहुत सस्ते हैं अब लगबक सतर से सौ रुपे पर piece में आपको मिल जाएगा अगर आप छोटे मोटे इस्तमाल करें तो और इसको readily अपने farm में इस्तमाल कर सकते हैं पाइप में लगा सकते हैं नॉर्मल इसको single individually पूरे farm में लगा सकते हैं या फिर इस तरह से उ पर नहीं जमा होगा इसलिए mushrooms की qualities भी अच्छे रहेगी secondly आपका temperature एकदम से कम हो जाएगा तो यह high pressure fogging device आप अपने mushroom farm में यूज कीजिए यह आपको गर्मी में बहुत help करेगा